हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. आज हम आ गए हैं cst railway station, जिसको छत्रपति शिवाजी टर्मिनल के नाम से जाना जाता है। इसका पुराना नाम था विक्टोरिया टर्मिनल। दोस्तों, ये वही railway station है जहां पर टेररिस्ट अटैक हुआ था और बाद में अजमल कसाब पकड़ा गया था। ये सेंट्रल लाइन और हार्बर लाइन का लास्ट स्टॉप स्टेशन है और यहीं से सारी ट्रेन बनकर चलती हैं। दोस्तों, अब हम इस पूरे के पूरे स्टेशन को कवर करेंगे और आपको डिटेल में इसकी सारी जानकारियाँ देंगे।
दोस्तों, अगर आप cst railway station Sunday के अलावा अन्य दिनों में आते हैं तो यहाँ पर पैर रखने की जगह नहीं होती है। चूँकि आज संडे है, इस वजह से यहाँ पर काफ़ी सीमित संख्या में लोग दिख रहे हैं, इसलिए हम आराम से यहाँ पे video बना पा रहे हैं। यह है railway station का एग्जिट पॉइंट, यहीं से आपको मुंबई लोकल के टिकट मिलते हैं। अब हम बाहर की ओर चलते हैं। दोस्तों, बाहर से स्टेशन बहुत ही ज़्यादा सुंदर दिखाई देता है और इस स्थान से आपको मुंबई दर्शन के लिए बस मिल जाएगी, जो केवल ढाई सौ रुपये में छः घंटे में आपको मुंबई के जो मेन टूरिस्ट डेस्टिनेशन है सब जगह घुमाएगी। अब हम दोबारा आगे की ओर बढ़ते हैं। यह है cst railway station का बस स्टॉप, जहां से आपको मुंबई के वेरियस प्लेसेस के लिए बस मिल जाएगी, लेकिन यहाँ पर बहुत लंबी लाइन होती है, जिस वजह से आपको काफ़ी इंतज़ार करना पड़ सकता है। यहाँ पर आपको एसी, नॉन एसी सभी तरह के बस मिल जाएंगी। साथ ही अगर यहाँ से आप गेटवे ऑफ इंडिया जाना चाहते हैं तो आपको थोड़ा सा आगे की ओर चलना पड़ेगा। आपको शेयर टैक्सी मिल जाएगी, जो केवल तीस रुपये में आपको गेटवे ऑफ इंडिया ले जाएगी। दोस्तों, आप यहाँ पर चलने वाली डबल डेकर बस को देख सकते हैं। सामने जो आपको बिल्डिंग दिख रही है ये है महानगर पालिका और ये है cst railway station. अगर cst railway station की हिस्ट्री की बात की जाए तो chhatrapati shivaji maharaj terminus या विक्टोरिया टर्मिनस को वर्ष अठारह सौ तिरपन में एक रेलवे स्टेशन के रूप में तैयार किया गया था, जिसे बोरीबंदर railway station के रूप में स्थापित किया गया था। वर्ष अठारह सौ तिरपन बोरीबंदर से थाने तक चलने वाली पहली ट्रेन थी। सन अठारह सौ अठहत्तर में महारानी विक्टोरिया की स्वर्ण जयंती के अवसर पर इस railway station पर टर्मिनस के रूप में पुनर्निर्माण करने का फैसला लिया गया। वर्ष अठारह सौ सतासी में इसे विक्टोरिया टर्मिनस के रूप में पहचान मिली। छत्रपति शिवाजी टर्मिनस को एक ब्रिटिश वास्तुकार एफ डब्ल्यू स्टीवंस द्वारा डिजाइन किया गया था। विक्टोरिया टर्मिनस के निर्माण में दस वर्ष का समय लगा। वर्ष उन्नीस सौ छियानवे में इसका नाम बदलकर chhatrapati shivaji terminus रख दिया गया था। chhatrapati shivaji terminus की वास्तुकला का मुख्य भाग विक्टोरियन गोथिक शैली की वास्तुकला है। chhatrapati shivaji terminus भारतीय वास्तुकला और विक्टोरियन, इटालियन, गोथिल वास्तुकला का सुंदर उदाहरण प्रस्तुत करता है। chhatrapati shivaji terminus Mumbai में जटिल नक्काशीदार ग्राउंड योजना और बुर्ज का आकर्षण अद्भुत है। छत्रपति शिवाजी टर्मिनल की संरचना पर कुछ काम Jamsetji Jeejeebhoy school of arts के विद्यार्थियों द्वारा किया गया था। टर्मिनस की आंतरिक संरचना में कई विशाल कमरे बने हुए हैं और यह टर्मिनस अष्टकोणीय है, जो कि रिब्ड संरचना के रूप में दिखाई देता है। इसके अलावा इसमें एक महिला के दाहिने हाथ में रखी मशाल और उसके बाएं में प्रवक्ता के साथ एक पहिया आकर्षण का केंद्र बना हुआ है। बाहरी ओर कई खिड़कियां और मेहराब बने हुए हैं। जैसे ही आप इसके प्रवेश द्वार पर पहुंचेंगे, आपको एक शेर और एक बाघ की प्रतिमा दिखाई देगी, जो कि क्रमशः ब्रिटेन और भारत का प्रतिनिधित्व करते हैं। इसके अलावा विक्टोरिया टर्मिनस पूरी संरचना सैंडस्टोन, चूना पत्थर और इतालवी संगमरमर से निर्मित की गई है। chhatrapati shivaji terminus की वास्तुकला इतनी आकर्षित है जो कि ज्यादातर लोगों को अपनी ओर खींचती है। रात में स्टेशन आकर्षित रोशनी से रोशन कर दिया जाता है और इसकी सुंदरता देखते ही बनती है। इस स्थान पर बॉलीवुड की कुछ प्रचलित फिल्म स्लमडॉग मिलियनेयर के प्रसिद्ध गीत जय हो और रावण के कुछ सीन फिल्माए गए हैं। साथ ही अगर आप इसके अंदर विजिट करना चाहते हैं तो आप पचास रुपए का टिकट लेके यहाँ पर इसके अंदर जा सकते हैं और गाइडेड टूर कर सकते हैं। आपके साथ एक गाइड होता है जो कि आपको chhatrapati shivaji terminus के अंदर लेके जाता है और पूरी इसकी हिस्ट्री के बारे में बताता है। अब हम दोबारा रेलवे स्टेशन के उसी भाग में आ गए हैं जिसमें हम शुरुआत में आए थे, मतलब अंतिम छोर। यहाँ से एक रास्ता लेफ्ट की तरफ कटता है, दूसरा रास्ता राइट की तरफ कटता है। पहले हम लेफ्ट की तरफ से गए थे, अब हम राइट की तरफ से जाएंगे, जो कि हमें सबवे से लेता हुआ दूसरी तरफ बाहर निकाल देगा। दोस्तों, सबवे से जैसे ही आप नीचे जाएंगे आपको बहुत सारी दुकान देखने को मिल जाएंगी, जहाँ से आप अपने बच्चों के लिए टॉयज़, अपने लिए टी शर्ट वगैरह खरीद सकते हैं। काफ़ी रीजनेबल इनके प्राइस होते हैं। साथ ही साथ यहाँ से जैसे आप बाहर निकलेंगे आपको कई सारे स्टॉल दिख जाएंगे, यहाँ से आप खाना पीना खा सकते हैं। साथ ही आप अगर थोड़ा लेफ्ट की तरफ बढ़ेंगे आपको एक वड़ा पाव की फेमस शॉप दिखेगी, जहाँ से आपको वड़ा पाव ज़रूर खाना चाहिए। अब मैं आपको सबवे से लेकर जाते हुआ सबसे पहले सबवे के बाहर की मार्केट दिखाऊंगा, साथ ही आपको वड़े पाव की दुकान दिखाऊंगा, जहाँ का वड़ा पाव बहुत ज़्यादा फेमस है और लोग लाइन में लगकर वड़ा खाते हैं। अब दोस्तों आप देख सकते हैं सबवे के अंदर इस तरह छोटी-छोटी दुकानें लगी होती हैं, जहां आपको काफ़ी कुछ देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पे जो शर्ट है वाइट कलर की केवल और केवल सौ रुपये में मिलती है, जिनकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी होती है। कुल मिलाकर दोस्तों मुंबई खाने पीने, घूमने, पहनने और ख़रीदारी के लिए बहुत ज़्यादा सस्ता है। अगर आप मुंबई में आते हैं तो आपको मुंबई के अंदर ये सब चीज़ें ज़रूर करनी चाहिए, मतलब खाना पीना और अपनी वेयरिंग वगैरह ज़रूर खरीदनी चाहिए, बहुत ज़्यादा सस्ती हैं। ये आप देख सकते हैं, जैसे हम सबवे से बाहर निकले हमें इस तरह छोटे छोटे स्टॉल्स देखने को मिल जाते हैं जहाँ से आप खाना पीना खा सकते हैं। अब हम आगे की तरफ चलेंगे और आपको दूर से chhatrapati shivaji maharaj terminus दिखाएंगे, साथ ही साथ मुंबई महानगर पालिका भी दिखाएंगे। ये जो आप पीछे शॉप देख रहे हो यही है वो वड़ा पाव की शॉप जो काफ़ी फेमस है। अगर हम मुंबई आते हैं तो आपको इस वड़ा पाव की शॉप पे वड़ा पाव जरूर ट्राई करना चाहिए। आप सच में बहुत ज़्यादा प्रसन्न हो जाएंगे यहाँ का वड़ा पाव खा के। यहाँ का वड़ा पाव सच में बहुत ज़्यादा फेमस है और काफ़ी टेस्टी यहाँ का वड़ा पाव होता है, इसलिए आप ज़रूर ट्राई करना।
आप मेरे पीछे देख सकते हैं छत्रपति शिवाजी टर्मिनल, जो मध्य रेलवे का मुख्यालय भी है। ये मुंबई का सबसे ज़्यादा ऐतिहासिक railway station है और इसके अंदर एक हेरिटेज म्यूज़ियम भी है, जिसके अंदर आप फिफ्टी रुपीज़ टिकट लेके जा सकते हैं, लेकिन ये सैटरडे संडे और सार्वजनिक हॉलीडे वाले दिन बंद रहता है। आप मेरे पीछे यहाँ पर देख सकते हैं ये ब्रह्म मुंबई महानगर पालिका का मुख्यालय है। दोस्तों ये दोनों बहुत ही ज़्यादा फेमस साइट हैं। अगर आप मुंबई आते हैं तो आपको chhatrapati shivaji maharaj terminus ज़रूर आना चाहिए। इसको देखकर आप बहुत ज़्यादा प्रसन्न हो जाएंगे, क्योंकि इसकी आर्किटेक्चर इतनी बेहतरीन है जो आपको कहीं ना कहीं सोचने पर मजबूर कर देगी कि उस ज़माने में इसको किस तरह बनाया गया होगा।
2 जुलाई 2004 को chhatrapati shivaji maharaj terminus railway station को UNESCO world heritage site list में शामिल किया गया। आप देख सकते हैं स्टेशन के टॉप में बनी हुई महारानी विक्टोरिया की प्रतिमा। साथ ही आप देख सकते हैं अभी यहाँ पर मेंटेनेंस का कार्य चल रहा है। इसकी नक्काशी देखते ही बनती है। सच में अगर आप एक बार इसको निहारेंगे तो आप निहारते रह जाएंगे, क्योंकि इसका आर्किटेक्चर डिजाइन है ही इतना बेहतरीन जो आपको कहीं ना कहीं मोह लेता है।